वेल, जब पैसे बचाने की बात आती है तो हम सबके कान खड़े हो जाते हैं कि भाई किस तरीके से हमारा पैसा बच सकता है, क्या हमें सच में iPhone सस्ता मिल सकता है दुबई से या और कंट्री से। हम कंपेयर करते हैं प्राइस को, भाई iPhone लेंगे ना दुबई जाके ले लेंगे, या कोई अमेरिका से आ रहा है ना भाई मेरे लिए iPhone ले आना, क्यों? क्योंकि वहां पे सस्ता मिल रहा है। तो क्या इंडिया में कोई तरीका है कि हम उस प्राइस को कंपेयर कर पाएं? किसी और देश में हम जाएंगे, खर्चा करेंगे या किसी से मिन्नतें करेंगे भैया आ रहे हो वहाँ से तो हमारे लिए iPhone ले आना, या हमारे लिए कोई apple का प्रोडक्ट ले आना, या हमारे लिए कोई लेटेस्ट laptop ले आना। ये सब आप इंडिया में भी कर सकते हो और इसके लिए आपको किसी से मिन्नतें करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपको बताऊंगा कैसे। अब एग्जाम्पल ले लेते हैं, किसी एक्स कंट्री के अंदर आपको दिखता है कि भैया जो आपका फेवरेट फ़ोन, एग्जाम्पल iPhone है, वो मिल रहा है मात्र नब्बे हज़ार रुपये का, आपको नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ का मिल रहा है। और इंडिया के अंदर आपको दिखता है ये जो फ़ोन है ये है एक लाख दस हज़ार रुपये का, मतलब आपको दिखता है जी बीस हज़ार रुपये का फ़र्क है। अब लोग क्या सोचते हैं, लोग क्या करते हैं, कभी कोई नया फ़ोन लॉन्च होता है, एग्जाम्पल iPhone लॉन्च होता है, तो वो सोचते हैं कि हम किसी दूसरी कंट्री से जाके ले आएंगे, अगर हमें तीन चार फ़ोन चाहिए फैमिली में तो हम बाहर चले जाएंगे, हमारी तो फ्लाइट का खर्चा ही निकल जाएगा, घूम के भी आ जाएंगे और सस्ता भी पड़ेगा। देखो बात तो सही है कि अगर हम बीस हज़ार रुपये यहाँ पे सेव कर रहे हैं और किसी ने अपनी फैमिली में चार फ़ोन लेकर आने हैं तो उसका अस्सी हज़ार रुपया बच गया। अब लोगों को लगता है बहुत अट्रैक्टिव, बट लेट्स अंडरस्टैंड कि ये आप इंडिया में इनफैक्ट और भी सस्ता कैसे ले सकते हो। अब मैं आपको समझाऊंगा। देखिए यहाँ पर आपको थोड़ा सा ये समझना पड़ेगा, जब आप सैलरी अर्न करते हो, सैलरी आती है तो सैलरी पर बेसिकली अगर आपकी सैलरी ज़्यादा होती है तो आपको समझ आ रहा है कि आपको टैक्स देना पड़ता है, तो आप उसे बचा नहीं सकते। But when you are doing a business, आप अपने बिजनेस एक्सपेंस बुक कर सकते हो। अब मैं एग्जाम्पल अपना ही ले लेता हूँ। अगर मैं कोई काम कर रहा हूँ, अभी इस video को रिकॉर्ड करने के लिए मान लीजिए मैं कोई कैमरा यूज़ कर रहा हूँ, फ़ोन पे बात करने के लिए मैं फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ, laptop यूज़ कर रहा हूँ, ये सब मैं अपने बिजनेस के लिए कर रहा हूँ। अगर मैं बिजनेस के लिए कर रहा हूँ तो जब मैं इन्हें खरीद रहा हूँ, भाई पैसे तो मैं दे रहा हूँ, बट अल्टीमेटली ये मेरा एक्सपेंस है, तो ये मेरी इनकम से माइनस होंगे। आप बात समझ रहे हैं? तो एक तो ये चीज़ हो गई, और दूसरी चीज़, क्योंकि मैं बिजनेस के लिए यूज़ कर रहा हूँ और बिजनेस पे अगर मेरे पास कहीं से इनकम आती है तो मैं gst पे करता हूँ। इसी तरीके से अगर मैं कुछ खरीद रहा हूँ, किसी और को पैसा दे रहा हूँ, तो उस पर मुझे gst का इनपुट मिलता है। अब ये gst का इनपुट मैं आपको समझाता हूँ किस तरीके से काम करता है आपके लिए। अगर आप मान लीजिए कोई भी आप iPhone खरीदते हैं, कोई फ़ोन खरीदते हैं, आप देखेंगे एग्जाम्पल के लिए उस पर 18% का gst लगा है। अगर उस पर 18% का gst लगा है तो अब goods and service tax Indian government आपसे चार्ज कर रही है, हमें समझ आ रहा है gst उस पर लगा हुआ है। अब ये gst का पूरा फायदा आपको मिल सकता है। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई चीज़ एक लाख रुपए की है तो गवर्नमेंट बोलेगी आप उसे एक लाख पे नहीं बेचेंगे, आप 18% हमें भी देंगे, तो वो मार्केट में बिकती है एक लाख अट्ठारह हज़ार रुपए की।
और ये जो अट्ठारह हज़ार रुपये है एग्जाम्पल के लिए, ये आप क्लेम कर सकते हो, ये आप क्लेम कर सकते हो, आपको इनपुट मिल जाएगा। इनपुट एक तरीके से फ़ायदा ही है। तो अगर कोई एक लाख की चीज़ खरीद रहा था, उस पर अठारह परसेंट gst लगा हुआ था और वो एक लाख अट्ठारह हज़ार की पड़ रही थी, तो ये अट्ठारह हज़ार रुपये इंडिया में भी बचाए जा सकते हैं अगर आपका ये बिजनेस एक्सपेंस होता है तो। तो अब अगर आपके पास gst सर्टिफिकेशन है, आपके पास कोई कंपनी या प्रोप्राइटरशिप या पार्टनरशिप फर्म रजिस्टर्ड है और उसका gst नंबर है, तो आप gst पर बिलिंग कराइए रेदर देन इंडिविजुअल बिलिंग की। अगर आप gst पर बिलिंग कराते हैं, gst नंबर पर बिलिंग कराते हैं, तो अपना नंबर दे देते हैं, आपको क्रेडिट मिल जाता है और वो एक तरीके से आपके लिए सेविंग है, नंबर वन। दूसरा यहाँ पर फायदा क्या होता है कि अभी मेरे को gst का तो क्लेम मिल जाएगा। मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा, mobile phone पर आपको 18% मिल रहा है, laptop पर आपको gst 18% मिल रहा है। एग्जाम्पल, मैं भी स्टूडियो में रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, यहाँ पे एसी लगा हुआ है। अब ये मेरा बिजनेस है, एसी मेरा बिजनेस एक्सपेंस हो गया क्योंकि मुझे स्टूडियो में एसी चाहिए। अब जब एसी मैंने खरीदा तो इस पर 28% का gst था। अब अगर आप 28% के gst की बात करते हैं तो आप देखिए कि आपका कितना पैसा बच सकता है। अगर पचास हज़ार रुपये पे चौदह हज़ार का gst लगा हुआ है, वो सिक्सटी फोर थाउजेंड का है, तो चौदह हज़ार रुपया बच गया क्योंकि gst का इनपुट मिल गया। तो ये एक समझदारी वाला डिसीजन है कि अगर आपका बिजनेस रजिस्टर्ड है और आपके पास gst नंबर है तो आप ये पैसा बचा सकते हो, नंबर वन। सेकंड, दूसरा तरीका क्या है कि आप जब कोई भी इलेक्ट्रॉनिक ले रहे हैं तो उस पर आपको डेप्रिसिएशन मिलता है। देखो, डेप्रिसिएशन mobile phone के केस में आपको फर्स्ट ईयर पंद्रह परसेंट मिलता है, laptop या कंप्यूटर्स के केस में चालीस परसेंट मिलता है। अब कहने का मतलब क्या है, ये डेप्रिसिएशन जो है ओवर द ईयर्स लगभग आपको तीस परसेंट या आप जिस भी टैक्स स्लैब में आते हो उस तरीके से आपको बेनिफिट तो दे ही देगा, थर्टी परसेंट प्लस ही पड़ेगा आपको। सो थर्टी परसेंट का आपको tax benefit भी मिल रहा है। अब tax benefit कैसे मिल रहा है कि भैया मुझे टैक्स देना पड़ता है, वो टैक्स मेरा बच गया क्योंकि ये खर्चा है, क्योंकि बिजनेस का एक्सपेंस है, ये खर्चा है, तो आपको यहाँ पे भी एक बेनिफिट हो जाता है। अब इसी एग्जाम्पल से अगर आप नब्बे हज़ार रुपये का फ़ोन लेकर आ रहे हो तो आप किसी को बोल रहे हो, उसे नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ कैश में दे रहे हो कि भाई मेरे लिए ले आई हो, वो आपको खर्चा नहीं मिलेगा। अगर आपने अपने किसी फ्रेंड को ट्रांसफ़र कर दिए, अपने फ्रेंड को आपने नाइन्टी थाउजेंड दे दिए, तो वो आपने अपनी कैपिटल से दिए। बट अगर आपने बिजनेस का एक्सपेंस किया है तो आप उसे बिजनेस एक्सपेंस में भी ले सकते हो और उस पर gst भी क्लेम कर सकते हो। इस तरीके से आपको दिमाग लगाना है। अगर आप कोई भी ऐसी चीज़ अपने ऑफिस के लिए, अपने बिजनेस के लिए यूज़ में लेकर आ रहे हो, चाहे अब वो कैमरा हो, जैसे मैंने बोला laptop हो, mobile phone हो, एसी हो, आपकी बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिस पर gst का क्लेम आपको मिल सकता है अगर वो बिजनेस के अंडर एक्सपेंस है तो, और बिजनेस एक्सपेंस तो आप ले ही सकते हो। सो आपको डबल बेनिफिट हो सकता है। इनफैक्ट आप देखेंगे तो आपको और कंट्री से ज़्यादा फ़ायदा मिल सकता है, ना आपको जाने की ज़रूरत, जैसे मैंने बोला ना किसी के सामने गिड़गिड़ाने की ज़रूरत कि मेरे लिए कुछ ले आना, आपका प्रॉफिट इस तरीके से भी हो सकता है। So you can save your money. जब आप कभी भी कुछ खरीदें तो gst बिलिंग कराइए उसकी और अपना बिजनेस एक्सपेंस भी दिखाइए, सो आपका पैसा बचेगा।
आपको ये वीडियो कैसी लगी आप लाइक करके अपना प्यार दे सकते हैं और कमेंट्स में बता सकते हैं। अगर आपके और भी कुछ सवाल है तो कमेंट्स में ज़रूर पूछिएगा। नेक्स्ट टाइम हम उन्हीं टॉपिक्स के ऊपर वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। इनफैक्ट मुझे पता है कि अभी आपको टैक्स सेविंग के ऊपर और भी वीडियोस चाहिए, कमेंट्स आते रहते हैं। सो टैक्स सेविंग से रिलेटेड और भी नई वीडियोस इस चैनल पर आने वाली हैं, तो अभी कभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, जिससे आने वाली एक भी वीडियो आपसे मिस ना हो। फाइनली फेसबुक पर वीडियो देख रहे हैं, फॉलो कीजिए। I will see you in the next video. You share this video with your friends, with your circle, जिससे उन्हें भी नई नई चीज़ें पता लगे, उनका भी पैसा बचे। And go self made.